Hello everyone, welcome to kitchen tips. आज हम लोग फेस्टिवल स्पेशल स्वीट रेसिपी बनाने वाले हैं, जिसका नाम है shrikhand. इसे मैथो भी बोलते हैं। shrikhand बैंगलोर का फेमस है। आज हम लोग homemade curd का shrikhand बनाने वाले हैं। shrikhand बनाने के लिए हम लोगों ने मीठा दही लिया है। ये लगभग आधा लीटर दही है। सबसे पहले हम लोग एक कटोरा लेते हैं, उसके ऊपर छन्नी रख देते हैं। उसके ऊपर कोई भी वाइट कलर का हम लोग कपड़ा या फिर रुमाल रख सकते हैं, लेकिन वो कॉटन का होना चाहिए। उस कपड़े के ऊपर हम लोग सारा दही ऐड करेंगे। आप चाहे तो छन्नी अवॉइड भी कर सकते हैं। अब इसे बांध कर हम लोग इसमें से जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा पानी निकालने की कोशिश करेंगे। कुछ इस तरह ट्विस्ट कर करके हम लोग इसमें से ज़्यादा से ज़्यादा पानी निकाल लेते हैं। shrikhand रिच सोर्स होता है calcium, phosphorus, vitamin B one, B two और बी ट्वेल्व का। आज हम लोग प्लेन shrikhand बनाने वाले हैं। प्लेन shrikhand के ही बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट होते हैं। इसमें से जितना ज़्यादा हुआ उतना ज़्यादा पानी हम लोगों ने निकाल लिया है। अब इसे चाहे तो फ्रिज में या फिर रूम टेम्परेचर पे हम लोग ऐसे ही टाई करके रख देते हैं। अगर summer सीज़न है तो इसे फ्रिज में रखना अच्छा रहेगा। अगर winter है तो आप इसे रूम टेम्परेचर पे आसानी से रख सकते हैं। कम से कम इसे चार पाँच घंटे के लिए तो रख ही दीजिए। एक रात गुजरने के बाद हम लोगों ने shrikhand बनाने के लिए इलायची पाउडर, पिसी हुई चीनी और कुछ dry fruits के टुकड़े लिए हैं। जो दही हम लोगों ने बांध के रखा था, चलो अब उसे खोल के देखते हैं। इसमें से पानी निकल चुका है। देखिए ये किस तरह पनीर की तरह हो चुका है। ये बहुत सॉफ्ट लग रहा है। अब कपड़ा निकाल लेते हैं और दही को हम लोग बाउल में निकाल लेते हैं। अब हम लोग इस तरह इसे मसल लेते हैं और उसके बाद हम लोग इसे फेंटेंगे। आप चाहे तो हाथ से भी फेंट सकते हैं या फिर विस्कर से भी फेंट सकते हैं, नहीं तो फिर आप मिक्सी में भी इसे फेंट सकते हैं। सबसे पहले हम लोग इसे हाथ से फेंटेंगे, उसके बाद विस्कर से थोड़ा सा फेंट लेते हैं। इसे हम लोग तब तक फेंटेंगे जब तक ये कम्प्लीटली फ्लफ़ी नहीं बन जाता है। अगर आपको ये थोड़ा सा ड्राई लग रहा है तो आप इसमें चाहे तो थोड़ा सा दूध ऐड कर सकते हैं। और आपके अगर दही में ज़्यादा पानी बचा है तो आपको इसमें थोड़ा सा milk powder ऐड करना पड़ेगा, ताकि हम लोग shrikhand को परफेक्ट कंसिस्टेंसी दे सकें। इस तरह फेंटने के बाद चलो अब इसमें हम लोग पीसी हुई चीनी ऐड करेंगे। चीनी हम लोग टेस्ट के हिसाब से ऐड करेंगे। मैंने इसमें लगभग तीन चम्मच चीनी ऐड की है। उसी के साथ हम लोग इसके ऊपर इलायची पाउडर भी ऐड करेंगे। इन सबको फिर से एक बार फेंट लेते हैं।
आप लोग चाहे तो इस तरह चम्मच की मदद से भी फेंट सकते हैं। और जल्दी से फेंटने के लिए हम लोग मिक्सी जार का यूज़ करेंगे। चलो इन सबको हम लोग मिक्सी जार में ऐड करेंगे ताकि ये जल्दी फ्लफ़ी बन जाए। ये जितना ज़्यादा फ्लफ़ी बनेगा उतना ही बढ़िया इसका टेस्ट आएगा और उतना ही ज़्यादा ये स्मूथ लगेगा। चलो अब इसे चेक कर लेते हैं। अगर आप इसे और फ्लेवर देना चाहते हैं और कलर भी देना चाहते हैं तो आप इसमें saffron मिल्क यानी कि केसर वाला दूध भी थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं।
उंगली से थोड़ा सा आपको मैं shrikhand निकाल के दिखाती हूँ। लग रहा है ना ये बिल्कुल परफेक्ट। चलो अब इसे हम लोग चिल्ड सर्व करते हैं। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में फ्रिज में एक हफ्ते तक स्टोर करके रख सकते हैं। चलो अब इसे हम लोग चॉप किए हुए ड्राई फ्रूट के साथ गार्निश करते हैं। उसी के साथ थोड़े से इलायची पाउडर के साथ भी गार्निश करेंगे।
आखिर में इसे हम लोग केसर के साथ गार्निश करते हैं। shrikhand खाने के लिए रेडी है। ऐसे ही रेसिपीज़ और देखने के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। साथ ही में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। Thank you for watching.